नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे कार्यक्रम संजीवनी में। आपके साथ मैं हूं सोनाली शर्मा। दर्शकों, जैसा कि हम जानते हैं कि पिछले कई वर्षों में अगर भारत की बात की जाए या विश्व की बात की जाए तो सांस संबंधी रोग दमा या कहें अस्थमा के मामले बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। पहले कभी ये बीमारी बड़े लोगों में, बुजुर्गों में सुनने और देखने को मिलती थी, लेकिन अब कहीं ना कहीं कम उम्र के बच्चों में भी या युवाओं में भी इस बीमारी के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। आज दर्शकों, अपने इस कार्यक्रम के जरिए हम जानने की कोशिश करेंगे कि अस्थमा या दमा क्या बीमारी है और किस तरह से ये हमारे जो फेफड़े होते हैं उनके साथ साथ पूरे शरीर को प्रभावित करती है। साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि किस तरह से आयुर्वेद में अस्थमा का इलाज किया जाता है। और इस बेहद खास विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में खास मेहमान उपस्थित है। हमारे साथ वरिष्ठ आयुर्वेदिक विशेषज्ञ डॉक्टर चंद्र मोहन कंसल जी हैं। उनका स्वागत करते हैं और कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। डॉक्टर कंसल, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे कार्यक्रम में।
जी धन्यवाद।
तो जिस तरह से डॉक्टर कंसल आज का हमारा विषय है अस्थमा या दमा, और जाएं आज इस पूरे आधा घंटे में हम जानना चाहेंगे कि क्या इसके कारण और किस तरह से आयुर्वेद में इसका इलाज किया जाता है। लेकिन सबसे पहले हम चाहेंगे कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि अस्थमा की ये बीमारी क्या होती है।
देखिए, एलोपैथिक में आधुनिक दृष्टिकोण से तो इसे अस्थमा कहते हैं, फेफड़े वाला अस्थमा, ब्रोंकियल अस्थमा, और आयुर्वेद के अंदर इसको श्वास या तमक श्वास कहा जाता है। और सामान्य भाषा में, ग्रामीण भाषा में, हिंदुस्तान की भाषा में इसको दमा शब्द कहते हैं। मतलब दमा शब्द अपने में बड़ा ही सीरियस शब्द है। कुछ जगह तो ये कहा गया है कि दमा दम के साथ ही जाता है, अगर ये हो जाता है तो जल्दी इसकी क्योरेबिलिटी नहीं होती। तो इसका जानना बहुत ज़रूरी है कि दमा है क्या है, कहाँ पर होता है, किन कारणों से होता है, किस उम्र में होता है, इसका परहेज कैसे है, प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट क्या है, कुछ ट्रीटमेंट क्या है, ये सब जानना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब, दमा जिस तरह से आपने बताया और जिस तरह से आपने कहा कि कहावत भी एक चली आ रही है कि दम के साथ ही दमा जाता है, तो हमारे जो फेफड़े हैं किस तरह से दमा होने पर हमारे फेफड़े किस तरह से प्रभावित होते हैं, ये थोड़ा बताइए।
एक्चुअली क्या है, जितना हम सांस लेते हैं श्वास की नलिका से जाकर वो फेफड़ों में पहुंचता है, और फेफड़े के अंदर जो फेफड़े की मूवमेंट होती है उसमें जो हम बाहर से लेते हैं हवा, उसमें ऑक्सीजन ज़्यादा होती है, और फेफड़े के अंदर जो ब्लड के द्वारा पहुंचती है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन आपस में ट्रांसफ़र होती हैं और फिर ऑक्सीजन ब्लड में सप्लाई होती है और सारी बॉडी को काम कर, और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल दी जाती है फेफड़े के द्वारा। तो इसमें क्या होता है इस बीमारी के अंदर कि जो हम सांस की नलियां होती हैं वो किन्हीं कारणों से संकुचित हो जाएं, सिकुड़ जाएं, या फेफड़े का जो काम है वो फैलना सिकुड़ना है, बिल्कुल जैसे स्पंज टाइप होता है, वो थोड़ा सख्त हो जाए किसी कारणों से, या वहाँ थोड़ा सा जल वातावरण पानी इकट्ठा हो जाए तो वो अपना कार्य नहीं ठीक कर पाता और सांस भी अंदर नहीं जाएगा। यदि सांस नलिका में संकुचन है, यदि उसके अंदर कोई इन्फेक्शन हो गया है, बलगम जमा हो गया है, तो जब सांस ही नहीं तरीके से पहुंचेगी तो जितनी हमको ज़रूरत ऑक्सीजन की वो नहीं मिलती। तो परिणामस्वरूप क्या होता है कि सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। इसी को हम सांस, दमा, अस्थमा कहते हैं।
बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब, आपने बताया कि किस तरह से इस बीमारी में जो सांस की नलियां हैं वो सिकुड़ने लगती हैं या लंग्स कहीं ना कहीं सख्त हो जाती हैं, तो वजह क्या होती है, किन कारणों की वजह से ये नलियां सिकुड़ती हैं या हमारी लंग्स सख्त होती हैं?
नलियाँ सिकुड़ने का मुख्य दो तीन कारण होते हैं। एक कारण तो ये होता है कि हम कोई बहुत ऐसी चीज़ भोजन में करें जो कफ की वृद्धि हो जाती है, बलगम ज़्यादा बनता है, वो सांस की नली में इकट्ठा हो जाता है, पूरा बाहर निकल नहीं पाता। दूसरा क्या है, कोई एलर्जिक फैक्टर ऐसा हो जिसका असर ये होता है कि सांस की नली उस एलर्जी फैक्टर के कारण संकुचित हो जाती है, तो या इसमें कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो तब भी अंदर की जो लेयर होती है वो थोड़ी मोटी हो जाती है और सांस का रास्ता कम हो जाता है। तो इन दो तीन कारणों से सांस का, और फेफड़े का ये होता है जब बहुत दिन तक सांस की बीमारी रहती है, ऑक्सीजन पूरी नहीं पहुंचती, या और भी कारण होते हैं, बहुत हाइट पे चले जाएं तो वहाँ भी ऑक्सीजन कम होती है, तो वहाँ भी सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। लेकिन जो दमा वाली चीज़ है वो उसका रिलेशन जो है सांस नलका से ज़्यादा है। जब ऑक्सीजन एंट्री ही कम होगी, हवा की एंट्री ही कम होगी, तो आगे से काम नहीं होगा।
तो डॉक्टर साहब, इसके लक्षण क्या है, कैसे हमें पता लगता है कि हमारे जो फेफड़े हैं वो प्रभावित हो रहे हैं कहीं ना कहीं और ये जो बीमारी है कहीं दमे का रूप ना ले ले, तो शुरुआती लक्षण क्या होते हैं?
ये ये सांस की बीमारी के एक तो है प्रारंभिक लक्षण, जो सांस के मरीज होते हैं प्रारंभिक लक्षण, उसके बाद सांस की बीमारी दमा की शुरू होती है। एक तो होता है कि इसमें नाक से पानी आना, जिसे कहते हैं जुकाम, प्रतिश्याय होना, छींके आना, ये ये बिल्कुल इनिशियल लक्षण है कि जब व्यक्ति को नाक से पानी आने लगे, हल्की सी खांसी होने लगे। और जब बीमारी पूर्ण रूप पर होने लगती है तो व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत होती है, वो बैठता है और गहरा गहरा सांस लेता है, लेट नहीं सकता व्यक्ति। और इसके साथ साथ क्या होता है, व्यक्ति को कि हाँफने लगता है, माथे पे पसीना आ जाता है, और कई बार तो क्या होता है कि व्यक्ति ये सोचता है कि आंखों के सामने अंधेरा सा आ जाता है और वो लगता है कि मेरी डेथ मेरे सामने खड़ी हुई है, क्योंकि सांस जितनी ऑक्सीजन ज़रूरत है वो मिलती नहीं है, तो छटपटाने लगता है व्यक्ति और खांसने भी लगता है। और जब खांसते खांसते कुछ बलगम निकल जाता है सांस की नली से, तब वो थोड़ा सा आराम महसूस करता है।
हम्म, बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब, जब कोई पेशेंट आता है इन सारे लक्षणों के साथ, तो किस तरह से, क्या वो ऐसे टेस्ट होते हैं, कैसी वो जांच होती है जिनसे ये कहीं ना कहीं कंफर्म हो जाता है कि हाँ ये दमा का पेशेंट है, अस्थमा का पेशेंट है?
देखिए, ये बीमारी तो जिसे कहते हैं बहुत क्लिनिकल डिजीज़ है। डॉक्टर, कोई भी चिकित्सक जो होगा वो अपने श्रवण यंत्र स्टेथोस्कोप लगाकर बता देगा कि इसको दमा की बीमारी है या नहीं है। क्योंकि जब सांस की नली छोटी होती है तो हवा जो निकलती है वो विस्लिंग, सीटी की सी आवाज़ होती है। जब ज़्यादा आवाज़ होगी तो मरीज़ पास में बैठा है तो वैसी आवाज़ आने लगती है इस तरह, और जो अंदर से कम होती है तो वो स्टेथोस्कोप से पता लग जाती है कि इसमें सांस की नली छोटी है या नहीं है, सांस फूल रही है नहीं फूल रही। और वो जब पूछेंगे तो वो बता देगा कि सब मौसम बदलता है तब ज़्यादा होती है, बारिश होती है तो बहुत ज़्यादा होती है, या मैं बहुत ठंडी चीज़ खा लेता हूँ, ये रात में लेट आवर्स में खाना खाया, आइसक्रीम खा लिया, कोई भी इसमें तो हमारी जो बुक है, जो शास्त्र की बुक है, दो ही बुक मुख्य हैं, एक सुश्रुत संहिता, एक चरक संहिता। सुश्रुत संहिता यद्यपि वो शल्य की सर्जरी की बुक है, लेकिन इसको महाव्याधि बताया है। मतलब कुछ व्याधियां वो हैं जो बहुत भयंकर होती हैं, महा, महाशब्द इस्तेमाल करते हैं, जैसे रत्न महारत्न, तो महाव्याधि, तो महाव्याधियां हैं, जैसे वायु की व्याधियां हैं, दमा की व्याधियां हैं, जैसे कैंसर की व्याधियां हैं, तो ये सब महाव्याधि शब्द के इस्तेमाल किया गया है। और चरक संहिता में तो ये बताया गया है, इसकी तीव्रता ये बताई गई है कि उसमें कहा गया है कि जीवन को समाप्त करने वाली बहुत सारी बीमारियां हैं। अक्सर जितनी बीमारी होती हैं लास्ट में जाके जीवन समाप्त कर ही देती हैं वो, यदि चिकित्सा ना की जाए तो। बोले बीमारियां बहुत हैं जो जीवन समाप्त करती है, लेकिन हिचकी और सांस जैसी तीव्रता से जीवन समाप्त करने वाली कोई दूसरी बीमारी नहीं है। हमारी जितनी बुक्स हैं सब में बहुत डिस्क्रिप्शन है, ये कारण बताए गए हैं, लक्षण बताए गए हैं, फिर उसमें मतलब हमारे यहाँ ये भी कहा गया, चिकित्सा भी बताई गई है, लेकिन कुछ व्याधियाँ ऐसी होती हैं जो आसानी से ठीक हो जाती हैं, उन्हें कहते हैं सुख साध्य व्याधियाँ। कुछ होती हैं कठिनता से साध्य होती हैं, कष्ट साध्य। कुछ ऐसी होती हैं कि चिकित्सा करते रहो काम चलता रहता है, उन्हें कहते हैं याप्य व्याधियाँ। और असाध्य शब्द का भी इस्तेमाल किया है कि जो बीमारी ठीक नहीं होती उस स्थिति में होती है उसे असाध्य कहते हैं। तो ये बीमारी जो सांस की दमा की है वो याप्य है, चिकित्सा करते रहो तो काम चलता रहेगा, नहीं करोगे तो तकलीफ बढ़ने लगेगी।
बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब, अस्थमा की भी कोई स्टेजेस होती हैं, अलग-अलग स्टेजेस पर इसको कैटेगराइज क्या किया गया है?
नहीं, अस्थमा की यही स्टेज है कि सांस कम फूलती है तो पहली स्टेज होती है, सांस ज़्यादा फूलती है दूसरी स्टेज होती है। इवन रात में आँख खुल जाती हैं, बलगम नहीं निकलता है, व्यक्ति खांसता रहता है और एकदम छटपटाने लगता है और इस, ऑक्सीजन लेवल कम होने लगता है, तो वो उसकी थर्ड और फोर्थ स्टेज होती है। तो जिसमें क्या कहते हैं, आजकल तो ऑक्सीमीटर आ गया है नापने के लिए, फिंगर पर लगा लीजिए तो ऑक्सीजन लेवल बता देता है, ninety eight ninety nine percent normal होती है ऑक्सीजन परसेंट में, और जब ये एट्टी से नीचे आने लगती है तो सांस लेने में दिक्कत होती है। शरीर को तो ऑक्सीजन चाहिए और वो काम करता है फेफड़ा, और वो फेफड़ा ट्रांसफ़र करता है और हमारा जो हार्ट है वो सप्लाई करता है। शरीर के तीन ही मुख्य अंग हैं, एक हृदय, एक हार्ट, एक किडनी। मतलब शरीर की सप्लाई करना अच्छी चीज़ों की हार्ट का काम, ट्रांसफ़र करना मेन, इसको प्राणवायु कहा गया है। जो ऑक्सीजन है इसे प्राणवायु कहा है, तो इसकी सप्लाई करना, ट्रांसफ़र करना फेफड़े काम। और शरीर में जितनी भी दूषणता होती है, विषमता होती है, जितनी भी टॉक्सिन्स होते हैं, उन सबको रिलीज करना, बाहर निकालने का काम किडनी का होता है। यदि एक भी फंक्शन गड़बड़ हो जाए तो जीवन नहीं चलता।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, यानी कि बेहद महत्वपूर्ण कहीं ना कहीं हमारे फेफड़े होते हैं और उनके साथ थोड़ा सा भी खिलवाड़ अगर किया जाए तो बहुत बड़ी एक चुनौती हो जाती है।
हाँ, ये महत्वपूर्ण, हाँ, चुनौती जाती है। इसका संबंध खाने पीने के साथ बहुत है, एलर्जी के साथ बहुत है, उम्र के हिसाब से, सीजन के हिसाब से भी है। पहले तो क्या होता था कि बड़े लोगों में और युवावस्था में बीमारी मिलती थी, अभी छोटे बच्चों में भी मिलती है, समझे।
बिल्कुल, इस पर भी डॉक्टर साहब आएंगे कि क्यों अब ये कम उम्र के बच्चों में भी आ रही है, लेकिन उससे पहले जानना चाहेंगे कि आयुर्वेद किस तरह का इलाज इस बीमारी के लिए बताता है? आयुर्वेद की पद्धति अपनाते हुए क्या दमा या अस्थमा से निजात पाया जा सकता है?
इसमें जहाँ इसका ट्रीटमेंट पार्ट आता है, चिकित्सा का पार्ट आता है, वहाँ ये बताया गया है कि ये बीमारी एक वर्ष से कम की हो, बच्चों में हो, वो चिकित्सा साध्य होती है। जो बीमारी बहुत पुरानी हो, एल्डरली पीपल में हो, उसमें ढंग से साध्य नहीं हो पाती है। तो बीमारी जितनी अर्ली स्टेज में होगी, जितनी कम उम्र में होगी, उसका चिकित्सा करना आसान होता है।
हम्म। यानी कि जितनी जल्दी अगर हम इस बीमारी के को दिखाएं, चिकित्सक के पास जाएं।
चिकित्सक के पास चला जाएगा, हाँ, उतनी जल्दी आना, क्योंकि जो औषधियाँ हैं, औषधियाँ भी तभी काम करती हैं जब बीमारी की प्रबलता बहुत अधिक नहीं होती।
जी।
आप कोई बीमारी देख लीजिए, शरीर के अंदर जो अर्ली स्टेज की बीमारी है, समझे, वो सब जल्दी ठीक होती हैं, और वही जब लेट स्टेज में हो जाती हैं, बहुत सारे लोग फीवर से मर जाते हैं, बहुत सारे लोग डायरिया से मर जाते हैं, वॉमिटिंग से मर जाते हैं, पानी शरीर में कमी उससे मर जाते हैं, एकदम पेशाब आना बंद हो जाए उससे लोग मर जाते हैं। तो अर्ली स्टेज में यदि व्यक्ति आता है तो उसकी चिकित्सा साध्य होती है।
तो किस तरह से अगर अर्ली स्टेज पे कोई आता है व्यक्ति दमा की बीमारी के साथ, तो किस तरह से फिर इलाज शुरू होता है?
इसमें इसमें दो तीन तरह का इलाज बताया है। एक तो प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट है और दूसरा थेरेपेटिक जो औषधियाँ हैं उनके द्वारा है। प्रिवेंटिव में तो सबसे बड़ा बताया गया है, हालांकि बच्चे नहीं कर सकते, बड़े लोग कर सकते हैं, प्राणायाम, अनुलोम विलोम, मतलब सीधी सी बात है, जितना लंबा सांस लेंगे उतनी ऑक्सीजन पहुंचेगी और उतनी ही सांस का बीमारी का असर कम होगा। तो अनुलोम विलोम प्राणायाम, अनुलोम विलोम में एक नाक से सांस लेना होता है और एक सांस ना, दूसरे नाक से निकालना होता है। और दूसरा है कपालभाति, जिसमें पेट को अंदर करके हवा निकालते हैं। तो एक तो प्राणायाम बहुत फ़ायदा करता है, दूसरा इसमें लाभ करता है कुंजल, उष्ण जल एक सवा लीटर पानी पिला देते हैं, मतलब उम्र ठीक हो, वयस्क हो, और उसको जरा सा उंगली डाल के पानी को निकाल देते हैं। तो उसमें एक्चुअली इसकी चिकित्सा में भी बताया है, क्योंकि सांस की नली में रुकावट होती है, तो उसकी चिकित्सा में बताया है कि आपके तिल का तेल और नमक गर्म करके चेस्ट पर लगा देते हैं और उसके बाद भाप की सिकाई करते हैं, तो अंदर जो बलगम है वो पिघलने लगता है और वो खांसी के साथ बाहर निकल जाता है।
हम्म। यानी कि कहीं ना कहीं बलगम ना बने।
तो ये बलगम ना बना, तो ये है प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट कि उसमें आप प्राणायाम करा दीजिए, उसमें आप क्या कहते हैं उष्ण जल से क्या कहते हैं कुंजल कहते हैं, वमन उल्टी उल्टी करा दीजिए, या ऐसी चीज़ें जो शरीर की इम्यूनिटी को अच्छी ताकत देती हैं। शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए गिलोय बहुत बढ़िया काम करती है, समझे? तो गिलोय है, उसके बाद क्या कहते हैं आंवला है, हल्दी बहुत फ़ायदा करती है। ये रूटीन में है, अगर बच्चों को जरासी दूध में हल्दी रूटीन में दे दी जाए तो हल्दी काम जो है दर्द भी कम करता है शरीर का, और एलर्जी भी कम करती है और इम्यूनिटी बढ़ाती है। बल्कि कुछ तो एलर्जी क्या कहते हैं इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए एक पहले करते थे ब्लड थेरेपी, जिसमें रक्त मोक्षण में आता है, थोड़ा सा ब्लड वेन से निकाल के और पीछे मांस में लगा देना, और वो हफ्ते में एक बार होता है, तो बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ती है। तो बॉडी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए समझे ये है प्रिवेंटिव। और जो दूसरा पिपली बहुत बढ़िया काम करती है, जो पिपली बड़ी पिपली होती है उसको थोड़ा कूट के रख लेते हैं और उसका पाउडर भी देते हैं खाने के लिए शहद से, और पिपली को दूध में उबाल के देते हैं, जिसे पिपली क्षीर पाक कहते हैं। क्षीर कहते हैं दूध के लिए, पिपली क्षीर पाक। दूध में करीब करीब एक कप दूध में दो तीन पिपली डाल के पाउडर डाल के उबाल दीजिए, एक कप पानी मिला दीजिए, और जब उबल के पानी पानी उड़ जाएगा, दूध रह जाएगा, छान के उसको पिला दीजिए। पिपली क्षीर पाक बहुत काम करता है, पिपली चूर्ण बहुत काम करता है, गिलोय बहुत बढ़िया काम करती है। तो ये उसके प्रिवेंटिव में है। और जो ट्रीटमेंट वाला पार्ट है उसमें अलग से औषधि बताई है, जैसे हमारे यहाँ सोम चूर्ण है, सोम सोमलता एक ड्रग होती है, उसका पाउडर है, उसकी पत्तियों सोमलता चूर्ण, सोम चूर्ण है, सितोपलादी चूर्ण है, श्रृंगादि चूर्ण है, समझे, कुछ भस्म इसमें होती हैं, अभ्रक भस्म है। अभ्रक भस्म भी दो तीन तरीके की आती है, साधारण सौ पुटी या हज़ार पुटी, तो सौ पुटी वाली अभ्रक भस्म है, प्रवाल पिष्टी है। इसमें एंटी एलर्जिक काम करती है मनशिला। मनशिला अलग से नहीं मिलती, उसकी प्रिपरेशंस मिलती हैं। समीर पन्नग रस है, स्वर्ण समीर पन्नग रस है, श्वास कुठार रस है, श्वासारी रस है। एक आता है चूर्ण अभ्या पिपली योग आता है, इसमें हरीत की होती है और पीपल का पाउडर होता है, पिपली वाली पाउडर होता है, क्योंकि इसमें कभी-कभी पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन भी रहता है, तो कॉन्स्टिपेशन दूर करने के लिए त्रिफला दे देते हैं, हरीतकी दे देते हैं, तो वो अभया पिपली चूर्ण है। फिर इसमें एक क्या कहते हैं, ये वासा अवले, जैसे च्यवनप्राश होता है ऐसे ही वासा अवले होती है, कंटकारी अवले होती है, और एक साउथ वाले घी बनाते हैं सांस की बीमारी के लिए, दशमूलादि घृत, तो आधी आधी चम्मच दूध में डाल के दे देते हैं, दशमूलादि घृत है, मनशिलादि घृत है।
जी।
तो इस तरह का चूर्ण है, बटियां हैं, कुछ खाने के लिए हैं और कुछ औषधियां हैं। इनको रेगुलर यदि समय से लिया जाए तो जो बीमारी है अगर बहुत ज़्यादा बड़ी है तो कम हो जाती है, और कम वाली तो लंबे समय ठीक भी हो जाती है।
डॉक्टर साहब, जैसे आपने अभी बोला कि बीमारी जितनी जल्दी पता चलती है उलाज इलाज जो होता है उसी हिसाब से किया जाता है। तो डॉक्टर साहब, कम से कम या ज़्यादा से ज़्यादा कितना समय लगता है दमे की बीमारी से उबरने में? और दूसरा कि एक बार जब दमे की बीमारी से कोई व्यक्ति उबर जाता है, ठीक हो जाता है, तो क्या जीवन में दोबारा भी हो सकता है?
हाँ बिल्कुल, जब मौसम बदलेगा, वो बुक्स में लिखा हुआ है कि ठंडी हवा और ठंडी चीज़ें और बारिश और क्या कहते हैं बादल, इन सब से बीमारी बहुत बढ़ती है। मतलब अगर रूम के अंदर व्यक्ति दमा का लेटा हुआ है और बाहर यदि जैसे आज मौसम हो गया है, बारिश होने लगे है, बादल आ जाएं तो वो बता देगा, उसकी सांस फूलने लगेगी, कहेगा बाहर मौसम ख़राब हो रहा है। तो शीत, आतप, ठंडी चीज़, हवा और क्या कहते हैं मेघ, बारिश, इन सब से और ठंडी चीज़ों से, और इसका संबंध उनसे बहुत है। लेट आवर्स में खाना नहीं खाना चाहिए और आपका जो जंक फूड है, बहुत तली चीज़ें, वो नहीं खाना चाहिए जो कफ को बढ़ाती हैं। वायु और कफ को बढ़ाने वाली चीज़ें नुकसान, इसमें अग्नि कम रहती है, भूख कम लगती है, तो पित्त दबा हुआ रहता है, तो वायु और कफ वर्धक चीज़ें इसमें नुकसान करती हैं। वायु और कफ का मुख्य रोल है। वायु प्राणवायु भी हो गई और वायु एक दोष भी हो गया, ऐसे कफ हो गया, कफ जमा हो जाएगा, बढ़ जाएगा, तो वो रास्ता उसका काम ही है ब्लॉक करना।
यानी कि एक बार स्वस्थ होने के बावजूद इन मौसम में, और जिस तरह से आपने बताया कि अगर बारिश का मौसम है तो दोबारा ये सिम्टम्स आ सकते हैं।
ये हाँ दोबारा सिम्टम आ जाते हैं। लेकिन ये अगर होता है क्या, मरीज को बता देते हैं कि भाई तुम दवा खा रहे हो, अब तुम ठीक हो, थोड़ी मेडिसिन कम कर दो, फिर तुम्हें होने लगा तो पहले से ही खाना शुरू कर दो, ताकि, और क्योंकि ज़्यादा सांस फूलेगी, दिक्कत होगी, ऑक्सीजन कम होगी, तो फिर उसमें ऑक्सीजन देना पड़ता है, फिर हॉस्पिटलाइजेशन करना पड़ता है, तो वो फिर स्थिति ज़्यादा गंभीर हो जाती है।
डॉक्टर साहब, भाप का कितना महत्वपूर्ण इसमें भाप काम करती है, क्योंकि कई बार ऐसे भी सुना है कि अगर बलगम जम गया है तो आप भाप लीजिए, नेबुलाइज कीजिए।
नहीं तो भाप का, हाँ तो भाप, हाँ वो नेबुलाइज भाप का काम यही है कि जो अंदर बलगम जमा हो गया है, भाप चूंकि गर्म होती है तो वो थोड़ा सा मेल्ट, पिघल जाता है, बलगम बाहर निकल जाता है।
जी।
तो भाप का इसमें बहुत रोल है।
यानी कि कहीं ना कहीं क्लियर हो जाती हैं हमारे फेफड़े जो होते हैं।
हाँ बिल्कुल, भाप का बहुत रोल है इसमें। चाहे तो भाप गर्म पानी पिला कर दीजिए, गर्म पानी की सिकाई कर दीजिए, नहीं गर्म पानी क्या कहते हैं, कुकर में पानी भर के और ट्यूब लगा के, जिसे नाड़ी स्वेद कहते हैं, वो कर दीजिए थोड़ा।
डॉक्टर साहब, पहले देखा जाता था कि बड़ी उम्र के लोगों में ये बीमारी बहुत होती थी, लेकिन अब जैसे जैसे समय बीत रहा है या समय बदल रहा है, कम उम्र के बच्चों में भी और छोटे बच्चों में भी कहीं ना कहीं ये चीज़ें देखने को मिल रही हैं। युवाओं में बहुत अस्थमा के मामले हैं, तो इसकी क्या वजह है?
उसका काम सिर्फ एलर्जिक फैक्टर है। एक तो जो बच्चे बाहर की चीज़ बहुत खाते हैं, घर की चीज़ कम खाते हैं, बाहर की बहुत खाते हैं, बाहर की चीज़ों में एडल्ट्रेशन बहुत होता है। और जब एडल्ट्रेशन आप देखिए, आज जितना भी फ्रूट्स हैं वो सब एडल्ट्रेटेड है, ड्राई फ्रूट्स भी एडल्ट्रेटेड हैं। अगर एडल्ट्रेशन होगा तो केमिकल मिलाया जाएगा, वो कहीं ना कहीं बॉडी की इम्यूनिटी कम करेगा और अल्टीमेटली जब इम्यूनिटी कम होगी तो सांस फूलने लगेगी। और पहले क्या होता था, लोग सिगरेट बहुत पीते थे तो एल्डरली लोगों में ज़्यादा बीमारी मिलती थी। इस सिगरेट का बहुत बड़ा रोल है, जो स्मोकिंग करते हैं उनको ज़्यादा बीमारी होती है। लेकिन बच्चे तो स्मोकिंग करते नहीं, चोरी छिपे करने तो बात दूसरी है। तो बच्चों में एलर्जी का, फूड एलर्जी बहुत इंपॉर्टेंट कारण है। चाहे वो अब कुछ बच्चों में देखा गया है, क्या कहते हैं, वीट एलर्जी होती है, किसी में क्या कहते हैं कॉर्न एलर्जी होती है, किसी में सब्जियों की एलर्जी होती है, तो उसमें या तो सांस फूलेगी या पेट में दर्द होगा या उल्टी दस्त होंगे।
क्योंकि कहीं ना कहीं डॉक्टर साहब हम ये सोचते थे कि अस्थमा है तो पोलन से एलर्जी है या धूल से एलर्जी, लेकिन खान पान की एलर्जी भी इसको ट्रिगर करती है।
खाना, हाँ, लेकिन इसमें मुख्य रूप से जो धूल धुएं की, पोलन की, वो एलर्जी ज़्यादा मान, क्योंकि उससे एलर्जी होगी, खांसी उठेगी, खांसी उठते सांस फूलने लगेगी।
डॉक्टर साहब, खान पान की यहाँ पर बात करें तो जैसे आपने कई चीज़ें बताई कि हमें ये लेना चाहिए, वो लेना चाहिए, लेकिन किन चीज़ों से हमें परहेज़ करना चाहिए खान पान साफ तौर पर?
नहीं, परहेज तो पेशेंट खुद ही बता देता है। मैंने बताया ना कि भारी चीज़ें, ठंडी चीज़ें और रखा हुआ भोजन करना और बहुत तली चीज़ें, ये सब उसमें नुकसान करती हैं। इसमें बताया है क्या करना चाहिए, इसमें बताया कि पुराना गेहूं, जौ, जौ का बड़ा रोल बताया है, जौ बहुत सारी बीमारियों में बताया है, समझे। आजकल तो जो जितना भी अपने प्रधानमंत्री जी ने बताया लोगों को, जो मतलब कि आप दूसरा भोजन करिए, मोट, मोटा अनाज करिए, तो गेहूँ जौ चना वगैरह, तो उसमें गेहूँ, पुराना गेहूँ, पुराना गेहूँ इसलिए कि आजकल नया गेहूँ आने लगता है तो वो पेट खराब कर देता है, पेट खराब कर देगा, लूज मोशन कर देगा, तो बीमारी उखड़ जाएगी।
मोटा है ना।
और तो पुराना गेहूँ, जौ और क्या नाम है ये साठी चावल, लाल वाला चावल जो होता है, उसे खाने के लिए बताया। और पथ्य के रूप में हल्का भोजन करना चाहिए, लेट आवर्स में भोजन नहीं करना चाहिए। ये नहीं सुबह का शाम खा लिया, शाम का सुबह खा लिया, या ग्यारह बारह बजे तक खाए, बाद में आइसक्रीम खा ली, अगर जरा सा भी गला खराब है तो तुरंत रात में सांस फूलने लगेगी। तो हल्का भोजन, सुपाच्य भोजन और संतुलित मात्रा में करना चाहिए। और बाहर का तो करना ही नहीं चाहिए
डॉक्टर साहब जी। जी।
अस्थमा को, दमा के रोगियों में।
बिल्कुल, जितना हो सके घर का ताज़ा भोजन करें।
ताज़ा।
डॉक्टर साहब, हमने ये भी देखा है कई बारी कि किस, हमने सुना है और देखा भी है कई बारी कि अस्थमा का अटैक आता है, तो उसके बारे में बताइए, जब इस तरह का दमे का जब अटैक आता है तब क्या करना चाहिए?
अटैक अटैक का मतलब तो सीधी सी बात है कि सांस नहीं आ रही है, रास्ता छोटा हो गया है, तो वो सांस ही नहीं आती, उसको तो दिक्कत होती है। तो ऐसे में सिर्फ ये ऑक्सीजन काम करती है। आजकल बल्कि एलोपैथिक में कुछ इनहेलर्स आ गए हैं, जो पंप जिसे कहते हैं पंप, तो उसको सूंघने से, क्योंकि हमारे यहाँ कोई ऐसी स्ट्रॉन्ग दवा नहीं है जो एकदम फेफड़े को खोल दे, सांस की नली को, तो वो क्या करते हैं, जो पंप होते हैं उनको वो लोग रखते हैं ऐसे पेशेंट में साथ में, तो जहाँ वो लिया और मुंह से लंबा लंबा खींचा तो वो सांस की नली जो सिकड़ी हुई थी वो थोड़ी फैल जाती है। जब फैल जाएगी तो इसीलिए वो बलगम तो नहीं निकालती है, लेकिन नली को फैला देती है थोड़ी सी, सांस नली को।
तो ऐसे समय में तुरंत चिकित्सक के पास जाएं।
तुरंत बेटर तो ये कि तुरंत चिकित्सक के पास जाएं, क्योंकि इमरजेंसी है, जरा ज़्यादा देर ऑक्सीजन कम रहेगी तो डेथ भी हो सकती है, सीधी सी बात है। क्योंकि इसको तो बताया है कि ये बीमारी जो पुराने लोग होते हैं और जब कोई पास में नहीं होता, सांस फूलती रहती है, तो वो जीवन लीला समाप्त हो जाती है।
डॉक्टर साहब, क्या दमे की ये बीमारी अनुवांशिक भी होती है? क्या ये पीढ़ी दर पीढ़ी पास भी होती है?
हाँ हाँ, ये ये हेरिडिटी होती है, जिनको दादा परदादा को होता है, उसमें दूसरी तीसरी पीढ़ी में बीमारी हो जाती है, क्योंकि ये एलर्जिक फैक्टर से कनेक्टेड है, तो वैसा भी हो जाता है।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, आपका अनुभव जानेंगे क्योंकि आपने लंबे समय से अ, अस्थमा को लेकर बहुत काम किया है, तो कम से कम कितनी उम्र के पेशेंट आपके पास आते हैं आज के समय में, और ज़्यादा से ज़्यादा कितनी उम्र के पेशेंट्स में ये बीमारी देखने को मिलती है?
देखिए, जो आठ दस साल तक के बच्चे होते हैं वो सबसे कम तो वो आते हैं, सांस फूलती। जो आपके पंद्रह से पच्चीस तीस तक के होते हैं वो मिडिल इनकम, वो मिडिल एज का हो गया, वो आते हैं। अक्सर जो लोग आते हैं वो तीस पैंतीस से लेके साठ पैंसठ सत्तर तक।
यानी कि 30 कहीं ना कहीं इसका एक डेंजर लाइन शुरुआत इस बीमारी की।
हाँ, और फिर जिनको ज़्यादा खांसी रहती है, एलर्जी होती है, उनको अल्टीमेटली वो सांस में कन्वर्ट हो जाती है।
तो कहा जाता है कि भाई खांसी बहुत दिन नहीं रहनी चाहिए, जब मौसम चेंज होता है उस समय उसका विशेष प्रिवेंटिव होना चाहिए। और उष्ण जल सबसे बढ़िया फ़ायदा करता है। मैंने पिपली सबसे बढ़िया बताया, सितोपलादी चूर्ण आराम से मिल जाता है, हर मेडिकल शॉप पे मिल जाता है, आयुर्वेदिक शॉप पे ला के रख लीजिए, आधी आधी चम्मच या वन फोर्थ टी स्पून शहद के साथ चाटिए या थोड़ा अदरक रस मिला के दीजिए, ना खांसी होगी ना सांस फूलेगी।
डॉक्टर साहब, अगर उत्तराखंड की बात की जाए तो यहाँ पर भी बहुत मामले बढ़ते हैं अस्थमा के, दमा के, तो इस क्षेत्र के लिए खास तौर पर किस तरह से देखते हैं, यहाँ इतने मामले क्यों बढ़ते हैं इस क्षेत्र में?
नहीं, इसका पता ना कि यहाँ बारिश ज़्यादा होती है, बर्फ़ ज़्यादा गिरती है, जगह ठंडा रहता है, इसलिए कारण होता है।
और डॉक्टर साहब, ये भी जिस तरह से हमने कुछ वर्ष पहले कोविड नाइन्टीन से पूरा विश्व गुजरा है, उसके बाद कई लोग संक्रमित भी हुए हैं, ऐसे लोगों को विशेष रूप से अस्थमा या दमा से अपने आप को किस तरह से, यानी कि क्योंकि अगर किसी को कोविड नाइन्टीन संक्रमित हुए हैं वो, तो उनको अपना विशेष रूप से ख्याल किस तरह से रखना चाहिए? क्या उनको दमा ज़्यादा हो सकता है, बढ़ सकते हैं उनके अंदर इस तरह के?
नहीं, उनको दमा दमा बहुत ज़्यादा नहीं होता, जिनको उस समय फेफड़े वीक कमज़ोर होते थे, डेथ हो जाती थी। लेकिन उन लोगों में जिनको कोविड रहा है, ट्रीटमेंट लिया है, उनको हार्ट की शिकायत ज़्यादा होने लगी है। सांस वाली नहीं होती, सांस वाली जिनको हुई वो तो समाप्त हो गए, क्योंकि एकदम फेफड़े ने काम करना बंद कर दिया। वो मार्कर होता है, पता लगा कि ट्वेंटी जो मार्क है वो नॉर्मल है और फोर तक आया और तुरंत ऑक्सीजन, वो तो वो तो जिनको सांस फूला उस समय वो तो रहे ही नहीं आगे, रहे वो जो ठीक हो गए थे, उनको हार्ट की शिकायत ज़्यादा होती है।
जी डॉक्टर साहब, जो अभी तक इस बीमारी से दूर हैं और भविष्य में उनको ये बीमारी ना हो, ऐसे में खुद अपने आप क्या हमें ऐसा करना चाहिए? आप किस तरह की जीवन शैली बताएंगे ताकि हमारे फेफड़े मजबूत रह सकें और दमा अस्थमा, क्योंकि लगातार आप देखते हैं कि बाहर का खान पान बढ़ गया है, पॉल्यूशन लगातार बढ़ता जा रहा है, तो हम अपने फेफड़ों को किस तरह से सुरक्षित रख सकें और दमा से बच सकें, किस तरह की जीवन शैली अपनानी चाहिए?
इसमें प्राणायाम से बढ़िया कुछ नहीं है। प्राणायाम, आसन, ये गौमुख आसन है, किसी भी योगाचार्य से, आसन वाले से पूछ लीजिए, बता देते हैं गौमुख आसन। उसमें चेस्ट का एक्सपेंशन होना चाहिए, कुछ नहीं करिए तो जो फुटबॉल की ब्लैडर होता है उसको फुलाइए, और कुछ नहीं लंबा लंबा सांस लीजिए, प्राणायाम भी यही करते हैं। तो जितना एक्सपेंशन चेस्ट का होगा उतनी ही बीमारी का असर नहीं होगा। और स्मोकिंग तो इसके लिए बहुत इंजूरियस टू हेल्थ,
यानी कि धूम्रपान से कहीं ना कहीं हमें दूरी बनानी चाहिए।
बिल्कुल। हालांकि हमारे यहाँ इस बुक्स के अंदर जो ट्रीटमेंट लिखा है, एक धूम्रपान का ट्रीटमेंट भी लिखा है, लेकिन धूम्रपान वो होठों से नहीं करते, उसको नासका से करते हैं। उसमें मनीषिलादि धूम्रवर्ती का डिस्क्रिप्शन है, जिसमें हरिद्रा, दारू हरिद्रा, मनीषिला, गूगल, इन सब का बना के पाउडर बना के उसकी सीक्रेट स्मोक बना लेते हैं और जला के उसको नाक से खींचते हैं, लेकिन मुंह से पीने को मना है।
हम्म।
मुंह से भी तो वो तो टबैको तंबाकू वाला है, वो तो हार्मफुल है ही है।
जी। तो डॉक्टर साहब, चलते चलते आप क्या सलाह देना चाहेंगे कि बारिशों के साथ साथ, सर्दियों के साथ साथ बारहमासा आपके फेफड़े स्वस्थ रहें, आप हमारे दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, गर्मी में गर्मी से बचना चाहिए, छाता लगा कर चलना चाहिए। सर्दी के अंदर जब मौसम आजकल वो जब बारिश का मौसम जो आजकल आ रहा है, उसमें उसमें कपड़ा ऐसा पहनना चाहिए जो भीगे नहीं, समझे। उसमें भी छाता बहुत छाता बहुत ज़रूरी, चाहे गर्मी हो चाहे क्या कहते हैं बारिश हो। और थोड़ा सा कपड़े ठीक पहनना चाहिए, गीले कपड़े नहीं पहनना चाहिए और ताज़ा भोजन करना चाहिए, लेट आवर्स में भोजन नहीं करना चाहिए और समय से भोजन करना चाहिए।
बिल्कुल।
और इसमें अगर बीच में अपना बताना, मैंने लिक्विड में गिलोय बताया, गिलोय का रस आता है, बहुत इजीली मिल जाता है। और दूसरा हल्दी बहुत फ़ायदा करती है, जो किचन में हल्दी इस्तेमाल होती है। वैसे तो कच्ची हल्दी भी मिल जाती है, जो लोग बोते हैं उसको उबाल के दूध के साथ ले लेते हैं। यदि वो भी अवेलेबल ना हो तो जो डोमेस्टिक किचन की हल्दी है, एक चौथाई चम्मच दूध के साथ रेगुलर लेंगे तो फेफड़े भी ठीक रहेंगे, शरीर में कमजोरी भी नहीं होगी, दर्द भी नहीं होगा और एलर्जी भी नहीं होगी।
हम्म।
एंटी एलर्जी बढ़िया काम करती है।
बिल्कुल। तो डॉक्टर कंसल, आप हमारे स्टूडियो में आए और अस्थमा को लेकर आपने इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों के साथ आज साझा की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में आने के लिए।
ठीक, नमस्कार, धन्यवाद।
तो दर्शकों, उम्मीद करते हैं संजीवनी का आज का भाग आपको बेहद पसंद आया होगा। फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।